नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube चैनल पर। मैं हूं Dr.R.B.Dhawan. आज का Nakshatra Swati. स्वाति नक्षत्र की बात करेंगे। स्वाति नक्षत्र वाले जातक कैसे होते हैं, जातक कैसे होते हैं, जातिकाएं कैसी होती हैं और इनका जीवन चरित्र कैसा होता है, शरीर की आकृति कैसी होती है, मन की प्रकृति से ही कैसे होते हैं, इनका पारिवारिक जीवन कैसा होता है, सामाजिक जीवन कैसा होता है और आर्थिक स्थिति के मामले में ये लोग कैसे होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं स्वाति नक्षत्र। स्वाति नक्षत्र के लोग कैसे होते हैं। स्वाति नक्षत्र की स्थिति। स्वाति नक्षत्र की स्थिति सौर मंडल में कहाँ है? सौर मंडल में स्वाति नक्षत्र की स्थिति है तुला राशि में और ये नक्षत्र तुला राशि के अंतर्गत 6 अंश 40 कला से आरंभ होकर के 20 अंश 00 कला तक रहता है। यही है इस नक्षत्र का, स्वाति नक्षत्र का तुला राशि में विस्तार क्षेत्र। स्वाति का मतलब क्या? स्वाति का अर्थ होता है तलवार। इस नक्षत्र के देवता वायुदेव मतलब वरुण देव हैं। नक्षत्र स्वामी ग्रह राहु हैं। इस नक्षत्र का स्थान तो तुला राशि में है ही और खगोल शास्त्र का ये 15वां नक्षत्र चर संज्ञक नक्षत्र माना जाता है। इसका एक ही स्टार है, एक ही तारा है। अंडाकार मूंगा रत्न के समान दिखाई देने वाला ये नक्षत्र है और ये वही नक्षत्र है जिस नक्षत्र के समय में पानी की एक बूंद सीप में जाने से मोती बन जाती है। ये शुभ नक्षत्र है, तामसिक नक्षत्र है और स्त्री संज्ञक नक्षत्र है। इसकी जो जाति है वो है कृषक और योनि व्याघ्र है, योनि वैर गौ से है, गण इस नक्षत्र का राक्षस है और नाड़ी अंत्य है। इन सब की जरूरत पड़ती है जब कुंडली मिलान किया जाता है उस समय। ये पश्चिम दिशा का स्वामी नक्षत्र माना गया है और लौकिक मान्यता के अनुसार ये नक्षत्र तीनों हिंदू देवताओं सूर्य, अग्नि और वायु का प्रतीक नक्षत्र माना जाता है। ब्रह्मांड के पंच महाभूत, पंच महाभूत में पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, अंतरिक्ष यानी आकाश, पांचों तत्व का गठन करने वाला ये वायु तत्व है और वायु सर्वशक्तिमान ईश्वर की सांस से पैदा हुआ माना जाता है।
वायु सतत पवन, पदक और गंध कहलाता है। वायु गंधर्वों, वातावरण और आकाश की आत्मा का राजा माना जाता है। ये प्रचंड और वेगवान, प्रेमशील और अधीर पृथ्वी और आकाश दोनों में ये बहता रहता है। लोक मान्यता के अनुसार वायु ने मेरु पर्वत को उठा करके और समुद्र में फेंक दिया था, वही आजकल श्रीलंका कहलाता है। वायुदेव हनुमान जी यानी पवन पुत्र हनुमान जी के पिता हैं और उत्तर दिशा मतलब वायव्य कोण के ये स्वामी माने जाते हैं। स्वाति नक्षत्र राहु ग्रह का नक्षत्र है और ये नक्षत्र तुला राशि यानी शुक्र की राशि में पड़ता है। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक संवेदनशील होते हैं, दयावान होते हैं, ईमानदार होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, न्यायप्रिय होते हैं, रुक रुक कर बोलने वाले होते हैं, स्पष्टवादी लेकिन होते हैं, उच्च अभिलाषी होते हैं, भावुक होते हैं, मधुर स्वभाव वाले होते हैं, भविष्यवक्ता या पूर्वानुमान लगा लेने वाले होते हैं, कुशल होते हैं पूर्वानुमान लगाने में भी। मदिरा का सेवन, नशीली वस्तुओं के भी ये प्रेमी देखे जाते हैं। इनकी जो स्मरण शक्ति है वो बहुत तीव्र होती है। व्यापार में कुशल और 30 से 35 वर्ष की आयु में विशेष लाभ कमाने वाले ये लोग होते हैं। ये जातक सहानुभूति पूर्वक व्यवहार करने वाले होते हैं, मित्र मंडली में प्रिय होते हैं ये खुद, और भाग्यशाली, परंतु क्रोध के आवेश में अपनी ही हानि कर लेने वाले यानी अपना ही नुकसान कर लेने वाले होते हैं। उन्नति के कई बार इनको अवसर मिलते हैं, उन्नति में कई बार बाधाओं के शिकार भी होते हैं। कुछ मामलों में हठी प्रकृति वाले भी होते हैं, युक्ति युक्त पूर्वक अपना काम निकाल लेने में भी ये माहिर होते हैं। लापरवाही से इन्हें कभी-कभी दुर्घटना में चोट लगने का अंदेशा भी ज्यादा रहता है। ऐसे जातक विद्युत का सामान का कार्य करें या फिर क्रय विक्रय उनका करें, उनकी मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, पर्यटन या नाटक से संबंधित हों, मदिरा के कार्य या तरल पदार्थ कोई भी हो सकता है, जूस भी हो सकता है, कोल्ड ड्रिंक भी हो सकती है, डेयरी फार्म, दूध का काम भी हो सकता है। ऐसी या फिर फैंसी वस्तुएं, उनका स्टोर भी इनका हो सकता है। कंप्यूटर से संबंधित कार्य या आधुनिक उपकरण जो भी होते हैं उनसे संबंधित कार्य भी इनको फलीभूत होता है। ये वस्त्र विक्रेता भी हो सकते हैं, वस्त्रों के अच्छे विक्रेता हो सकते हैं। ये ऑटोमोबाइल में भी ये व्यवसाय अगर करें तो किस्मत आजमा सकते हैं।
स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाले जो जातक हैं ये जितेंद्रिय होते हैं, लज्जावान होते हैं, वाणिज्य प्रेमी होते हैं, दयालु होते हैं, धार्मिक विचारों वाले होते हैं, प्रिय भाषी होते हैं, भोगी भी होते हैं, धनी भी होते हैं, ईश्वर और गुरुजनों से प्रेम रखने वाले होते हैं। इनकी बुद्धि में अधिक चतुराई नहीं होती। ऐसे जातक को घर में रहना ज्यादा पसंद होता है। ये किसी धातु में कुशलता प्राप्त कर सकते हैं। अगर कोई किसी मेटल से संबंधित कार्य करें तो उसमें उसमें ज्यादा सफल हो सकते हैं। पशुपालन या फिर घरेलू जो जानवर होते हैं उनको पालने में भी इनको शौक होता है। अगर इस नक्षत्र में जन्म लेने वाली कोई कन्या हो तो वो सुखी और पराक्रमी होती है। स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाले पुरुषों के मामले में ये माना जाता है कि इनके पैर घुटनों के नीचे मुड़े हुए होते हैं और एड़ी बहुत सुंदर होती है।
स्वाति
इनका चेहरा और गुदगुदा बदन महिलाओं को भी बड़ा आकर्षित करता है। ये जातक शांत प्रिय, हटीला, स्वतंत्र विचारों वाला होता है। दूसरों का धन ना तो ये हड़पना चाहता है और ना ही दूसरों को अपना धन कब्जा कर देने की प्रवृत्ति इसकी होती है, यानी सावधान भी पूरा पूरा होता है। अपने कार्य की निंदा सहन नहीं करने वाला होता। क्रोध ज्यादा जल्दी आ जाता है इसको ऐसा होने से। क्रोधित होने पर फिर शांत कराना भी जरा मुश्किल हो जाता है। स्वतंत्र रहने पर दूसरों का मददगार होता है। आवश्यकता पड़ने पर अच्छा दोस्त और नफरत करने पर प्रबल दुश्मन भी हो जाता है। बचपन में समस्याओं से ग्रस्त रहते हैं इस नक्षत्र वाले लोग। 25 वर्ष तक आर्थिक और मानसिक समस्या इनको रहती है। 30 वर्ष तक व्यापार या व्यवसाय या नौकरी जो भी ये करते हो उसमें पूरी तरह से सफल नहीं हो पाते। 30 से लेकर 60 वर्ष का समय इनका अच्छा होता है। ये इनके लिए स्वर्णिम काल होता है। दाम्पत्य जीवन इनका ज्यादा अच्छा नहीं होता। बाहर से इनका दाम्पत्य जीवन बेशक सुखी दिखाई देता है, पर वास्तव में सुखी होता नहीं इनका दाम्पत्य जीवन। आचार्य पराशर इनके बारे में कहते हैं कि ये जातक सरकारी कार्यों में, सरकारी नौकरी में बहुत लाभ कमा सकते हैं और नाम भी कमा सकते हैं। इनमें काम वासना की थोड़ी अधिकता होती है, ये आचार्य पराशर का कहना है। अनेक विषयों का गहरा ज्ञान एकत्रित करना इनका शौक होता है और ये बोलने और किसी विषय को प्रतिपादित करने में, मतलब किसी भी विषय की व्याख्या करने में कुशल होते हैं। उग्र यांत्रिक विचारों से प्रभावित होते हैं, यानी टेक्नोलॉजी यानी आधुनिक टेक्नोलॉजी से जल्दी प्रभावित होते हैं, साम्यवादी होते हैं, इनका परिवार या अधीन कर्मचारी अधिक होते हैं। इनका परिवार या तो बड़ा होता है या फिर इनके अधीन जो कर्मचारी होते हैं, अपना बिजनेस करने वाले हों या सरकारी अधिकारी हो सकते हैं, तो ऐसे में भी इनके अधीन रहने वाले लोग ज़्यादा होते हैं। ये अपने वंश में सबसे अधिक उन्नति करने वाले लोग होते हैं और अपने जीवन साथी या संपर्क में आने वाले दूसरे लोगों के प्रति विशेष चेष्ट रहते हैं, सावधान रहते हैं। हस्त नक्षत्र की तरह स्वाति नक्षत्र का प्रतीक भी एक ही स्टार है, एक ही तारा है, जो मोती के समान चमकता हुआ प्रतीत होता है। स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातकों में एक विशेषता और भी होती है, और वे ये है कि इनके पांव के नीचे कुछ मुड़े हुए घुटने प्रतीत होते हैं। इनके जो घुटने हैं पांव के नीचे कुछ मुड़े हुए प्रतीत होते हैं। इसका शारीरिक गठन विपरीत लिंग वालों को विशेष रूप से आकर्षित करने वाला होता है। कोमल शरीर होता है और शांत प्रिय होते हैं ये जातक। अटल और स्वच्छ विचार वाले होते हैं। अच्छा इनका भविष्य होता है और भविष्य के लिए अपना दिमागी संतुलन ठीक रखने वाले होते हैं। इन्हें भविष्य के लिए अपना दिमागी संतुलन ठीक रखना बड़ा ज़रूरी होगा। ये जातक दूसरों की सहायता करने में हमेशा तैयार रहने वाले होते हैं, बशर्ते इनकी अपनी स्वतंत्रता पर कोई फर्क ना पड़ता हो। दूसरों को बिना उनके स्तर या स्थिति में अंतर किए आदर देने वाले, एक सीमा तक उस आदर का अनुसरण करने वाले होते हैं। ये जरूरतमंदों के लिए सबसे अच्छे मित्र हो सकते हैं और घृणित लोगों के प्रति सबसे बड़े शत्रु भी हो सकते हैं। अपने विरोधियों से बदला लेने में जरा भी नहीं हिचकिचाते ये। इनका बचपन समस्याओं से ग्रसित होता है। ये पहले तो अपने सर्वप्रिय व्यक्ति के लिए सहायता और सुरक्षा प्रदान करते हैं, और मगर बाद में अगर आलोचना वो करता है तो आलोचना किए जाने पर इनके विचार बदल जाते हैं। स्वाति का मतलब यह है कि स्वाति नक्षत्र में चंद्रमा होना, आपकी जन्म कुंडली में भी अगर स्वाति नक्षत्र में चंद्रमा की स्थिति है तभी आपका स्वाति नक्षत्र है। चंद्रमा का इस नक्षत्र से संबंध बड़ा गहरा है और चंद्रमा का संबंध जातक को संगीत, कला, सृजन शक्ति, अंतर्ज्ञान, ब्रह्म या आत्मा का ज्ञान प्राप्त करवाने की ओर भी प्रेरित करता है। स्वाति नक्षत्र वाले मन से युवा होते हैं और तेज हवा में झुकना जानते हैं। इनमें प्रध्वंस की शक्ति बहुत ज्यादा होती है और स्वाति का चिन्ह प्रवाल मतलब मूंगा सहज ज्ञान युक्त मानसिक गुण का प्रतीक माना जाता है। धर्मशास्त्र या वेद शिक्षा के ज्ञान का ये कारक नक्षत्र माना जाता है।
है।
देवी सरस्वती भी स्वाति की प्रतीक मानी जाती हैं। सूर्य की पत्नी का एक नाम भी स्वाति है। ये जातक सृजक और विध्वंसक दोनों प्रकृति के हो सकते हैं। वराहमिहिर के शब्दों में स्वाति नक्षत्र में चंद्रमा का प्रभाव आत्मनियंत्रक, वाकपटुता वाला और करुणा का कारक माना गया है इस नक्षत्र को। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाला जातक अनुकूलनीय होता है, परिवर्तनशील होता है, सुगम जीवन जीने वाला होता है, सविता प्रवाह के अनुसार कार्य करने वाला होता है, अपने उद्देश्यों से समझौता नहीं करने वाला होता। नीति में ये मेधावी होता है, सच्चा और वफादार, विवेकशील और विद्वान भी होता है। ये अपनी गलती अपने जीवन में दोहराते बिल्कुल भी नहीं है। शिक्षा सब संकायों में इनको प्राप्त होती है, परंतु जीवन में उन्नति देर से होती है इनकी। जाने माने संतों का नक्षत्र भी ज्यादातर देखने को स्वाति ही मिलता है और तुला राशि उनकी राशि मिलती है। शनि ग्रह इस स्वाति नक्षत्र में उच्च होकर के शुभ फलदायी होते हैं। अगर शनि स्वाति नक्षत्र में होते हुए लगन में भी हों तो ये विशेष फलदायी होते हैं। जातक को ईश्वर में कुछ ही मांगना नहीं पड़ता। इसका जीवन प्रेम और प्रणय से परिपूर्ण होता है। इसका शरीर गठीला होता है। तीखे नाक नक्श के कारण विपरीत लिंग विशेष रूप से इसकी तरफ आकर्षित होते हैं। दाम्पत्य जीवन साधारण होता है और ये जीवन साथी के प्रति वफादार भी होते हैं। वृद्धावस्था में ये आध्यात्मिक हो जाते हैं। 25, 26, 27, 30, 36 या 42वां वर्ष इनके लिए विशेष शुभ होते हैं। इस जातक में बुद्धिमत्ता और किसी कार्य को करने की अपूर्व योग्यता होती है। 25 वर्ष की आयु तक संपन्न परिवार में होने के बावजूद एक प्रकार की आर्थिक और मानसिक परेशानियों में ये फिर भी घिरा रहता है। फिर भी 30 वर्ष की आयु तक इसे अपने कार्य क्षेत्र की उन्नति की आशा नहीं करनी चाहिए। बाद में 60 वर्ष की आयु तक इसके लिए विशेष सुनहरी समय होता ही है। ये जातक सुनार भी हो सकता है, केमिस्ट भी हो सकता है, ट्रेवलिंग एजेंट भी हो सकता है, इस व्यवसाय से भी जुड़ा हुआ हो सकता है और इन व्यवसायों से विशेष लाभान्वित हो सकता है। इस नक्षत्र में शुक्र के साथ चंद्रमा अगर है तो ये जातक अभिनेता भी हो सकता है, नाट्यकार, कलाकार भी हो सकता है, कपड़ा मिल का व्यापारी या कपड़ा मिल का संबंध इससे होता है। मंगल के साथ अगर चंद्रमा भी हो तो ज्योतिष से संबंध होगा या फिर अनुवादक भी हो सकता है। सूर्य और मंगल के साथ चंद्रमा होने पर ये केमिकल इंजीनियर भी हो सकता है। वैवाहिक जीवन इसके लिए बहुत अनुकूल नहीं होता। बाहर वाले लोगों को तो इनका वैवाहिक जीवन बहुत संतुलित दिखाई देता है, पर वास्तव में भीतर से ही ऐसे होता नहीं है। इसका स्वास्थ्य लगभग ठीक ही रहता है, फिर भी इसके शरीर में कुछ न कुछ रोग तो होते ही रहते हैं। रोगों में पेट से संबंधित परेशानियां या फिर हार्ट से संबंधित भी कोई दिक्कत हो सकती है। हाई बीपी हो सकता है, बवासीर या गठिया से ग्रस्त भी कुछ लोग इस नक्षत्र वाले देखे गए हैं। ये पुरुष जातक सुदृढ़ स्त्री को देखकर मोहित भी जल्दी हो जाते हैं। अपने कार्य में उत्साही होते हैं। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष सब सुखों को प्राप्त करने वाले होते हैं। खाने पीने के शौकीन होते हैं, खुश रहने वाले लोग होते हैं। परंपरागत धर्म के पालन करने से ये थोड़ा सा पिछड़े हुए होते हैं, ज्यादा इनको धर्म में इसलिए रुचि नहीं होती। अब स्वाति नक्षत्र का पहला चरण अगर हो, पहले चरण में ही किसी का जन्म हो स्वाति नक्षत्र के, तो इस चरण का स्वामी गुरु ग्रह है। इसमें शुक्र, राहु, गुरु इनका प्रभाव है। स्वाति का ये पहला नक्षत्र का चरण, स्वाति नक्षत्र का ये पहला चरण तुला राशि के छह अंश चालीस कला से आरंभ होकर के दस अंश जीरो जीरो कला तक का भाग है और इस भाग का नवांश पड़ता है धनु। और ये भाग संचार का, खुले विचारों का, लेखन का सूचक माना गया है। इस नक्षत्र चरण में यानी प्रथम चरण में जन्म लेने वाले ये जातक गौर वर्ण के वाले होते हैं, अश्वमुखी होते हैं, सुंदर दांत होते हैं, इनके दांत पंक्ति सुंदर होती है इनकी, बड़े उन्नत नेत्र होते हैं, लंबे हाथ पैर होते हैं, दुबले होते हैं, यशस्वी होते हैं। ये जातक पूर्ण मेधावी होते हैं, वाद और विवाद दोनों को सिद्ध करने वाले कहे गए हैं। असाधारण क्षमता वाले लोग होते हैं, व्यवहार में छल कपट का प्रयोग भी कभी-कभी कर लेने वाले होते हैं। अच्छा अध्यापक भी हो सकता है ये जातक, लेखक भी हो सकता है, प्रवक्ता, रंगमंच का कलाकार। पिता से इनके संबंध बहुत ज्यादा अच्छे नहीं होते, छोटी यात्राओं के ये शौकीन भी होते हैं। विपरीत लिंग को प्रभावित करने वाले, संतान होने में विलंब प्राप्त करने वाले, सुखी दाम्पत्य जीवन वाले ये लोग होते हैं। अब स्वाति नक्षत्र का दूसरा चरण, स्वाति नक्षत्र के दूसरे चरण जिसका स्वामी शनि ग्रह है, इसमें शुक्र, राहु और शनि का तीनों का प्रभाव रहता है। स्वाति का ये भाग तुला राशि के दस अंश जीरो जीरो कला से तेरह अंश बीस कला तक का होता है। इस भाग का नवांश मकर का होता है। ये भौतिकता, नाजुकता, विकास, स्थिरता, वाणिज्य का सूचक ये भाग माना जाता है। सेकंड पार्ट स्वाति नक्षत्र का। और ये जातक पतले दुबले, कंधे वाले और भुजा वाले होते हैं, टेढ़े दांत वाले होते हैं, मृग के समान इनका नेत्र होते हैं, छोटी नाक, मन से ये ज्यादा निराशा वाले विचारों वाले ज्यादातर देखने को मिलेंगे। सद्व्यवहारी होते हैं। इस स्वाति के इस नक्षत्र चरण में जन्म लेने वाले जातक दूसरे चरणों के समान आध्यात्मिक उन्नति के लिए धीमी गति वाले होते हैं।
चरण में
इनके जीवन का मुख्य लक्ष्य वित्त, विकास और स्थिरता होती है।
इनके जीवन
ये जातक प्रतिभावान होते हैं, विकासवान होते हैं, व्यावसायिक मामलों में धोखेबाजों से सतर्क रहने वाले, साधारण दाम्पत्य जीवन जीने वाले होते हैं। अब स्वाति नक्षत्र का तीसरा चरण, तीसरे चरण में जन्म लेने वाले जातक और तीसरे चरण का स्वामी शनि ग्रह है। इसमें शुक्र, राहु और शनि तीन ग्रहों का प्रभाव रहता है।
रहता है।
स्वाति नक्षत्र का ये तीसरा चरण तुला राशि के तेरह अंश बीस कला से आरंभ होकर के सोलह अंश चालीस कला तक का विस्तार क्षेत्र वाला होता है। इस चरण में नवांश कुंभ का होता है। नक्षत्र का ये चरण वृद्धि, सर्जन, सहयोग, ज्ञान और लक्ष्य की प्राप्ति का सूचक माना गया है। ये जातक गंभीरता से युक्त होते हैं, गंभीरता से युक्त नेत्रों वाले होते हैं, मध्य से चपटी नाक वाले होते हैं, घने रूखे बालों वाले होते हैं, स्थिर आत्मा वाले होते हैं, मित्रों के प्रिय होते हैं, सरल हृदय वाले। स्वाति नक्षत्र का सबसे अच्छा चरण माना जाता है। इसमें आर्थिक और इस चरण में जन्म लेने वाले जातक या जातिका की आर्थिक और आध्यात्मिक दोनों प्रकार की उन्नति होती है।
ध्यान।
ये जातक सीखने की इच्छा के कारण किसी भी विषय के ज्ञानी भी होते हैं। मस्तिष्क और बुद्धि से पूर्ण विकसित धार्मिक होते हैं। बयालीस की आयु के बाद इनका जीवन बहुत उत्तम हो जाता है। इनका दाम्पत्य जीवन भी सुखी होता है। अब अंतिम चतुर्थ चरण, स्वाति नक्षत्र का चतुर्थ चरण। इस चरण का स्वामी बृहस्पति यानी गुरु ग्रह है। इसमें शुक्र, राहु और गुरु तीनों ग्रहों का प्रभाव रहेगा। स्वाति का ये चरण तुला राशि के सोलह अंश चालीस कला से आरंभ होकर के बीस अंश जीरो जीरो कला तक का होता है। इस भाग का नवांश मीन का होता है और ये जातक या जातिका लचीलापन लिए हुए परिस्थिति के अनुसार प्रवीणता प्राप्त करने वाले धैर्य निरंतरता का सूचक ये नक्षत्र माना जाता है। ये जातक गौरवर्णी होते हैं, बड़े नेत्रों वाले होते हैं, सुंदर नाक नक्श वाले होते हैं, कोमल चिकने नाखून वाले होते हैं, सूर्यवंशी नीतिज्ञ, विविध विषयों के ज्ञाता, शास्त्रज्ञ होते हैं। इस चरण में जातक बुद्धिमान लेकिन भावुक बहुत होते हैं। ये जातक अक्सर कर्ज से परेशान रहते हैं। अन्य चरणों की तुलना में इस चरण में जातक ज्यादा मेहनती होते हैं, मेहनत बहुत इनको करनी भी पड़ती है और विपरीत लिंग की तरफ ये जल्दी आकर्षित हो जाने वाले भी होते हैं। मंगल और शुक्र दोनों का संबंध इस नक्षत्र पर होने के कारण से विपरीत लिंग से शारीरिक संबंधों के मामले में ये ज्यादा अग्रसर होते हैं। अब महिलाएं, वैसे तो ये स्वाति नक्षत्र का पूर्ण विवरण जो मैंने अब तक बताया है, ये जातक या जातिका, स्त्री या पुरुष सभी पर लागू होता है। कुछ मामलों में ये पुरुषों पर ज्यादा लागू होता है, लेकिन स्त्रियों पर भी लागू होता है। और विशेष रूप से स्त्रियों के लिए इस नक्षत्र में अगर किसी स्त्री का जन्म है तो उनके लिए कैसा फल होगा ये जानते हैं। स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाली जातिकाओं में पुरुष जातक के सारे गुण तो होते ही हैं जो पहले मैंने बताए हैं, परंतु साथ ही साथ कुछ गुण दोष पुरुषों से अलग भी होते हैं, स्पेशल भी होते हैं, अधिक भी होते हैं। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाली जातिका की चाल अत्यंत धीमी होती है, धीमी चाल से चलने वाली होती है, जिससे आसानी से वो दूर से पहचान ली जाती है। ये स्त्री जातिका सहानुभूतिपूर्ण होती है, दयालु स्वभाव वाली होती हैं, धर्मपरायण होती हैं, सदाचारणी होती हैं, समाज में उच्च पद प्राप्त करने वाली होती हैं, धार्मिक रीति रिवाजों का अनुसरण करने वाली, सत्यवादी, सहेलियों से युक्त, शत्रु विनाशिनी होती हैं। नौकरी या व्यवसाय करना इनको पसंद नहीं होता और ज्यादातर नहीं करती। अति प्रसिद्ध होती हैं, इसे यात्रा प्रिय नहीं होती, परंतु भाग्यवश नौकरी अगर करनी भी इनको पड़ जाए तो यात्राएं भी करनी पड़ती हैं। कभी-कभी इन्हें परिवार की विषम परिस्थितियों के कारण सदाचार के विपरीत कार्य भी करना पड़ता है। स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाली जातिका क्रय विक्रय करने में पूर्ण निपुण होती हैं। ये कुशल व्यापारी और सौदा तय करने वाली हो सकती हैं। मधुर स्वभाव होता है, मधुर भाषा बोलने वाली होती हैं, किंतु अंदर से ढीठ भी होती हैं। ये प्यास अधिक लगने के कारण पानी ज्यादा पीने वाली होती हैं, अपनी इंद्रियों को वश में रखने वाली होती हैं और अपने लोभ लालच को प्रकट नहीं होने देने वाली होती। तो दोस्तों, ये था आज स्वाति नक्षत्र के पुरुष जातक कैसे होते हैं, जातिका कैसी होती हैं और हर चरण का फल भी आपने जाना। हर नक्षत्र के चार पार्ट होते हैं, उन्हीं को चार चरण कहते हैं। उन चारों चरणों का अलग अलग फल भी आपने जाना और समझा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। ऐसे ही इंफॉर्मेशन वाले नक्षत्रों से संबंधित गहराई वाले वीडियो मैं अक्सर लाता रहता हूँ, इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए विदा, इतना ही। नमस्कार।